जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपको बताने वाला हूं pre-2016 RevisedPension की कैलकुलेशन, कि आप अपने pension की कैलकुलेशन कैसे करोगे। आप सभी की ये मंशा है कि मेरी pension कितनी हुई, और आप इसके लिए हर तरह के वीडियोस और इंटरनेट पर सर्च करते हो, कई लोगों से मिलते हो। बेहतर होगा कि आप मेरे इस वीडियो को पूरा देखें और ये जान लें कि आपकी pension कितनी आपको मिल रही है, और एज पर टेबल आप उसकी कैलकुलेशन लगाना यहाँ से सीख सकते हैं। बहुत ही इजी मैनर में मैंने यहाँ आपको ये चीज़ सिखाने की कोशिश की है। मेरा जो वीडियो है ये एक एजु-, एजुकेशनल पर्पज़ का वीडियो है, मतलब आपको अवेयरनेस देनी है मुझे कि आप अपनी pension का कैलकुलेशन कैसे करें। तो मैं, मेरा कहने का मतलब है कि क्या आपकी pension revised हुई है 1/1/2016 से, या फिर pre-2016 RevisedPension की कैलकुलेशन आप कैसे करेंगे, यही चीज़ मैं आपको इस VIDEO में बताने वाला हूँ। जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब। इस VIDEO में मैं बताने वाला हूं जो पेंशनर व फैमिली पेंशनर 31/12/2015 में रिटायर हुए हैं या रिटायर हुए थे, उनकी pension रिवाइज होनी थी। जो पेंशनर थे उनकी भी pension रिवाइज होनी थी और जो फैमिली पेंशनर थे उनकी भी pension रिवाइज होनी थी। तो अब आपको अपने विभाग से कांटेक्ट करना चाहिए और जानना चाहिए कि आपकी pension 1/1/2016 से बढ़ी हुई मिली है या नहीं मिली है। मुझे उम्मीद है कि काफ़ी पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर की जो pension है वो रिवाइज हो चुकी है और उनको मिलना भी शुरू हो गई होगी, और काफ़ी ऐसे भी हैं जिनकी Revised कर दी गई है। दोस्तों, आप भी pension और family pension, सॉरी, आप भी पेंशनर और फैमिली पेंशनर हैं और आपकी बढ़ी हुई pension 1/1/2016 से नहीं मिली है, तो इसके लिए आपको अपने डिपार्टमेंट से पता कर लेना चाहिए। ऐसी मेरी आपको सलाह है। दोस्तों, department of pension and pensioner welfare Bharat सरकार की तरफ से 6 जुलाई 2017 को एक ऑर्डर रिलीज किया गया था, जिसमें वर्णित था कि 31/12/2015 तक जितने भी पेंशनर या फैमिली पेंशनर हैं उनको उनकी जो, जो pension है उसे रिवाइज करा जाए अकॉर्डिंग सेवन्थ पे कमीशन। तो अगर आपकी भी pension रिवाइज नहीं हुई है तो इस बारे में आप अपने डिपार्टमेंट से तालमेल करें या संपर्क करें। जितने भी गवर्नमेंट ऑफिस थे उनकी तरफ से pension को बढ़ाया जाना था। 1/1/2016 से गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ जो रिटायर्ड हैं या फैमिली पेंशनर हैं तो इनकी, इसकी भी आपको कैलकुलेशन करके मैं यहाँ बताने वाला हूँ, जो कि pre-2016 की रिवीजन के हिसाब से होगी। अगर कोई pension फोर्थ सीपीसी या फिफ्थ सीपीसी का है या कोई पेंशनर सिक्स सीपीसी का है तो उन सभी की pension Revised होनी थी सेवन सीपीसी के अनुसार। और वो जो भी पेंशनर या फैमिली पेंशनर हैं वो इकतीस बारह दो हज़ार पंद्रह तक रिटायर होने चाहिए हैं, यानी कि हो चुके हैं, तो उनकी ये pension है ये Revised होनी थी। यानी कि इकतीस दिसंबर 2015 तक जो भी रिटायर्ड हुआ है उन सभी की pension Revised होनी थी। तथा इसका जो इफेक्टिव इफेक्टिंग पीरियड था वो था एक जनवरी 2016। इस तारीख से आपको pension बढ़ी हुई मिलनी चाहिए थी। तो क्या आपकी pension बढ़ी है? और अगर नहीं बढ़ी है तो आपको मेरी ये कैलकुलेशन ध्यान से देखनी चाहिए ताकि आपको अपनी pension का कैलकुलेशन सही तरह से करना आ सके और कर सको। अभी मैं आपको बताता हूँ कि किस तरह से आप कैलकुलेशन करते हैं pre-2016 की। दोस्तों, अब आप इस कैलकुलेशन को ध्यान से देखना जो मैं आगे बताने वाला हूं, ताकि आप जान सको कि pre-2016 की pension calculation कैसे की जाती है। आप सभी को विदित है कि एक एक दो हज़ार सोलह से सेवन्थ पे कमीशन लागू हो गया था तथा कई पेंशनर्स की pension ऑटोमेटिकली फिक्स कर दी गई थी, परंतु जिनकी पे फिक्स नहीं हुई है उनकी कैसे रिवाइज होती है वो मैं आपको यहाँ बताने वाला हूँ। जितने भी पेंशनर्स हैं इकतीस बारह दो हज़ार पंद्रह तक, चाहे वो रिटायर्ड हों या फैमिली पेंशनर हों, उनकी pension Revised होनी थी। तो अब मैं आपको बताता हूँ कैलकुलेशन ऑफ pre-2016। दोस्तों, अब मैं आपको लेकर चलता हूँ मेरे कंप्यूटर स्क्रीन पे, जहाँ हम जानेंगे। सबसे पहले तो हम देखने की वहाँ ये देखेंगे कि आ, कौन सा ऑर्डर है और फिर जानेंगे कि कैलकुलेशन क्या है। आइए कंप्यूटर स्क्रीन पर चलते हैं।
तो दोस्तों, सबसे पहले तो हम pension Revised ऑर्डर जो था उसे देख लेते हैं। ये वो ऑर्डर है, आप देख पा रहे हो 6 जुलाई 2017 का ये ऑर्डर है और गवर्नमेंट, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से ऑफिस मेमोरेंडम निकाला गया था, जिसका विषय था revision of the pension of pre 2016 pensioners oblique family pensioners in implementations of government's decision on the recommendations of the seventh Central Pay Commission concordance table regarding। इसमें कहा गया था कि जितने भी 31/12/2015 तक जो भी पेंशनर हैं उनकी सबकी सेवन्थ सीपीसी के अकॉर्डिंग फिक्स की जाए ये जो इफेक्टेड पीरियड था वो था एक एक दो हज़ार सोलह से, जो कि इस डेट से आपको pension बढ़ी हुई मिलनी चाहिए थी। ये जो टेबल है वो सेवन्थ पे कमीशन की टेबल है, जो मैं आपको आगे बताने वाला हूँ, जिसके माध्यम से आपकी pension और सैलरी फिक्स की गई थी या फिक्स की गई है। तो जितने भी एम्प्लॉयज जो फोर्थ सीपीसी, फिफ्थ सीपीसी और सिक्स सीपीसी के थे, उन सब की pension रिवाइज होनी थी। और दोस्तों मेरे पास है Revised पीपीओ, मैं आपको दिखाता हूँ Revised पीपीओ। ये मेरे पास एक Revised पीपीओ है दोस्तों, ये देखिए मैंने इसमें नाम और पीपीओ नंबर हाइड कर दिया है सिक्योरिटी रीजन के चलते। ये पीपीओ है और pension कैसे कैलकुलेट की गई है तथा ये जो पीपीओ है जो कि एक आपकी भी बाय डाक आपको इसकी एक कॉपी मिलती है और शायद जो भी इससे इफेक्टिव है उनको मिल गई होगी, क्योंकि ये पीसीडी द्वारा भेज दी जाती है। इसमें आपका कुछ डिटेल्स होती हैं जिसमें आपका एड्रेस होगा, पीपीओ नंबर होगा, पेंशनर्स का नाम होगा, डेट ऑफ बर्थ, कौन सी pension आपको मिलती है, जैसे इसमें लिखी है सुपरन्यूशन यानी कि आपकी खुद की pension है, ये ये, ये कॉलम है आपको पता है। और उसके बाद कौन सी क्लास है, यहाँ इनकी ग्रुप ए क्लास है यानी कि अधिकारी हैं। और सभी यहाँ पर लिखा होता है सब कुछ, और भी बहुत सारी डिटेल्स हैं इसमें। इनके PAN card, phone number, email ID, Aadhaar number, ये सब यहाँ पे नहीं लिखा है। और इनका जो रिटायरमेंट हुआ था वो डेट जो थी वो आप देख सकते हैं यहाँ पर इनकी रिटायरमेंट की जो डेट है वो इकतीस, सॉरी इनकी जो रिटायरमेंट की डेट है वो अट्ठाईस दो दो हज़ार ग्यारह है। और इस पीपीओ में पुरानी जो pension डिटेल थी उसे भी मेंशन करना पड़ता है, और जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है ओल्ड पे डिटेल्स। और दोस्तों यहाँ से ध्यान देने वाली बात है, आप इम्पोर्टेंट चीज़ है आपके लिए कि आपको यहीं से वो सेक्शन आपका स्टार्ट होता है जहाँ से आपको अपने कैलकुलेशन लगाने का पता चलने वाला है। तो इनकी बेसिक पे आप देख सकते हैं इकतीस हज़ार चार सौ अस्सी रुपया है और कम्यूटेड pension है इनकी, रिड्यूस pension इनको अठारह हज़ार आठ सौ अट्ठासी मिलती है। तो मैं आपको बता दूं कि आगे इनकी जो कैलकुलेशन होनी है वो किस तरह से होनी है वो मैं आपको बताता हूँ नेक्स्ट स्लाइड में। ये देखिए इनकी basic pension as per PPO इकतीस चार सौ अस्सी है। After as per seven CPC two point five seven factor से यदि मल्टीप्लाई किया जाए
तो इनकी जो pension है बेसिक पे वो pension बनती है अस्सी हज़ार नौ सौ चार फ्रॉम एक एक दो हज़ार सोलह। Now pension again increase because of commuted pension. इनकी जो pension वो दोबारा से इंक्रीज हुई क्योंकि इनकी जो pension थी वो कम्यूटेड pension थी। तो बेसिक pension इनकी इकतीस हज़ार चार सौ अस्सी थी, कम्यूटेड कम्यूट जो डिडक्ट हो रहा था वो बारह हज़ार पाँच सौ बानवे हो रहा था। तो रिड्यूस्ड pension जो इनकी थी वो अठारह हज़ार आठ सौ अट्ठासी थी। डेट ऑफ रिटायरमेंट मैं आपको बता चुका हूँ अट्ठाईस दो दो हज़ार इक्कीस, सॉरी अट्ठाईस दो दो हज़ार इक्कीस नहीं, ये गलती से मिस्टेक हो गया, अट्ठाईस दो दो हज़ार ग्यारह है। और ये as on date six pay commission उस टाइम आ चुका था जब ये रिटायर हुए थे 2011 में। As per six pay commission इनका जो पे स्केल उस टाइम था वो रुपीज़ सैंतीस हज़ार चार सौ से सड़सठ हज़ार चार सौ प्लस नवासी सौ ग्रेड पे होनी थी, इतना इनका पे स्केल था। जबकि ये तो फिफ्थ सीपीसी से रिटायर थे तो इनका सिक्स सीपीसी में इस स्केल पे इनको फिक्स होना था। नाउ अब इनकी नेशनल पे की कैलकुलेशन की बात करें तो नेशनल पे कैलकुलेट कैसे होती है as per the table number 46, क्योंकि ये अधिकारी हैं इनके लिए टेबल नंबर 46 है जिसमें लिखा, जिसका टाइटल है cell of sorry scale of pay, pay in the pay band and grade pay at the time of retirement. Pay ranges column जो है उस कॉलम में जिसमें हम देखेंगे उस पर लिखा होगा pay ranges for the pensioners retired during एक एक दो हज़ार छः से इकतीस बारह दो हज़ार पंद्रह। इनकी basic pay as per six pay commission होगी बावन हज़ार पाँच सौ बीस। ग्रेड पे इनको मिलती है नवासी सौ रुपया। एडिशनल इंक्रीजमेंट की बात करें तो आर एस पंद्रह सौ चालीस। तो इनकी टोटल जो नेट पे बनी वो इनकी बनी बासठ हज़ार नौ सौ साठ रुपया। नाउ हिज नेशनल पे कितनी होगी उनकी, बासठ हज़ार नौ सौ साठ रुपया दोस्त इनकी नेशनल पे हो गई as per the seventh CPC and fixed as per seven CPC table. अब हम इसको सॉरी सिक्स सीपीसी टेबल, अब हम इस, इस ने, उनकी जो नेशनल पे है बासठ हज़ार नौ सौ साठ रुपये, इसको जब सेवन्थ पे कमीशन के हिसाब से फिक्स करेंगे तो जाहिर है 2.57 का फैक्टर फिर से मल्टीप्लाई होगा इससे, तो six two nine six zero into two point five seven factor बराबर रुपीज़ एक लाख इकसठ हज़ार आठ सौ सात रुपये इनकी क्या हो गई, बेसिक pension हो गई as per the seven C P C table number forty six. तो इनकी नेशनल पे कितनी हो गई, बासठ हज़ार नौ सौ साठ थी। अब सेवन्थ पे कमीशन में pension कितनी हो गई, एक लाख इकसठ हज़ार आठ सौ सात रुपया as per the table forty six. और पे लेवल इनका थर्टीन अल्फा है और इंडेक्स यानी नंबर बाईस है, तो उसके हिसाब से जो उनकी
पे को अब हम टेबल में चेक करने वाले हैं कि इनकी टेबल जो फोर जो सेवन सीपीसी की टेबल है उसमें इनकी ये जो पे है एक लाख इकसठ हज़ार आठ सौ सात रुपये as per the pay level thirteen और इंडेक्स ट्वेंटी टू के हिसाब से देखा जाए तो कहाँ मैचिंग करती है। देखिए ये टेबल है, इस टेबल में इनका करस्पॉन्डिंग लेवल दिखा रखा है, लेवल थर्टीन अल्फा एक इकतीस सौ से दो सोलह छः सौ। यहाँ आप देख लीजिए इकतीस बारह दो हज़ार पंद्रह को रिटायर हुए हैं, तब इनको जो बेसिक पे इनकी मिलनी थी वो बावन हज़ार पाँच सौ बीस मिलनी थी, ठीक है। तो यहाँ आपको दिखाई दे रहा होगा कि इनको जो बेसिक पे मिलनी थी वो बावन हज़ार, हाँ, जो इनकी बेसिक पे थी वो थी बावन हज़ार पाँच सौ बीस रुपया। और उसके बाद नेशनल पे कैलकुलेट कैलकुलेट की गई एक एक दो हज़ार सोलह को, तो इनकी नेशनल पे एक छियासठ सौ हुई, जो कि नहीं, इनकी जो नेशनल पे हुई वो हुई एक इकसठ आठ सौ सात रुपया, जो आपको यहाँ दिखाई दे रही है। जो हमने मल्टीप्लाई किया है बासठ हज़ार नौ सौ साठ को टू पॉइंट फाइव सेवन से, तो उनका जो टोटल आया है वो एक इकसठ आठ सौ सात आया है। तो हमको टेबल में एक इकसठ आठ सौ सात ढूंढना है, बट एक इकसठ आठ सौ सात यहाँ मिलने वाला है नहीं, एक इकसठ आठ सौ सात यहाँ मिलने वाला है नहीं टेबल में। अब हम टेबल में चलते हैं तो यहाँ देख लीजिए, यहाँ एक इकसठ एक सौ सात नहीं है बल्कि एक छियासठ सौ है। तो जो पे लेवल है वो हम बिलो नहीं आंक सकते, एक ऊपर नाप सकते हैं, यानी कि हम अपना जो लेवल है वो एक अप तो ले सकते हैं पर बिलो नहीं ले सकते। तो हम एक इकसठ तीन सौ है तो हमारा एक इकसठ आठ सौ है, तो हम एक इकसठ तीन सौ नहीं लेके एक छियासठ सौ लेंगे। तो एक छियासठ सौ जब हमने ली तो हमारी जो रिवीजन हुई 2016 से, उसके हिसाब से हमारे इन बंदे की, इन साहब की जो pension बनेगी वो बनेगी तिरासी हजार जीरो पचास रुपये, जैसा टेबल में आपको दिखाई दे रहा होगा एक छियासठ सौ के आगे तिरासी जीरो पचास लिखा हुआ है। और उसके बाद ये जो इनकी pension है वो एज ऑफ नाउ तिरासी हजार पचास रुपया है। After pensioners death their family pension will be thirty percent less. तो उनकी जो pension बनेगी वो उनचास हजार आठ सौ तीस मिलेगी, जो कि इस टेबल में आप देख सकते हो उनचास हजार आठ सौ तीस। तो ये तो एक बंदे का, एक सॉरी एक साहब का कैलकुलेशन था जो पेंशनर थे। अब मैं आपको एक कैलकुलेशन और बताना चाहूँगा दोस्तों, और वो जो कैलकुलेशन है वो मैं आपको बताना चाहूँगा family pension के बारे में।
क्योंकि आपने पेंशनर की pension तो जान ली है, तो अब हमें जान लेनी चाहिए कि फैमिली जो पेंशनर हैं, जो family pension लेनी है, ले रही हैं, उनको क्या मतलब मिलने वाला है। तो उनके लिए भी मैंने यहाँ पे एक कैलकुलेशन बनाई है। ये एक पीपीओ है फैमिली पेंशनर का, यहाँ भी मैंने नाम वगैरह छुपा रखे हैं। टाइप ऑफ pension में family pension लिखा है और प्री Revised एज ऑन इकतीस बारह से इनका जो बेसिक पे वगैरह जो भी है वो सब जीरो जीरो होता है, कम्युनिटेड जीरो होता है, रिड्यूस pension जीरो होती है। इनको सिर्फ family pension मिल रही है, वो भी नॉर्मल रेट पे तेईस तिरासी सौ चौबीस रुपया, और family pension एनहेंस रेट इनको नहीं मिल रही है। आप देख सकते हैं मेरे इसमें, इसमें family pension calculation की बात करी जाए तो basic pension as per PPO zero zero zero, commuted pension zero zero, reduce pension zero zero. Friends, there is two things in family pension only, that is family pension normal rate or family pension enhanced rate. Enhanced rate has been stopped after that, after the death of husband. So there is only one thing is balance, that is family pension by normal rate. Normal rate family pension का जो ये पीपीओ है, इस पीपीओ में उसकी रेट लिखी हुई है तेईस सौ चौबीस pension की, family pension की जो कॉस्ट है या family pension जो है वो तेईस सौ चौबीस रुपया है। एज पर फिफ्थ सीपीसी ऑथराइज पे करी जाए तो तिरासी चौबीस को टू पॉइंट फाइव सेवन के फैक्टर से मल्टीप्लाई करने पर इक्कीस हज़ार तीन सौ तिरानवे रुपया आ जाता है। और एक एक दो हज़ार सोलह को ये इनकी जो pension हो जाएगी कितनी हो जाएगी, इक्कीस तीन सौ तिरानवे हो जाएगी। बट अगेन जब इनकी पे फिक्स हुई सिक्स्थ सीपीसी के हिसाब से, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इनके जो पेंस जो हस्बैंड थे जो तीस ग्यारह दो हज़ार चार को रिटायर्ड हो गए थे, आप इनके पीपीओ में देख सकते हैं तीस ग्यारह दो हज़ार ओल्ड pension डिटेल में तीस ग्यारह दो हज़ार में जब फिफ्थ सीपीसी चल रहा था, पे स्केल उस टाइम दस हज़ार तीन सौ, दस हज़ार तीन सौ पच्चीस, पंद्रह हज़ार दो सौ था और नेशनल पे जो थी उस टाइम बारह हज़ार दो सौ पचहत्तर रुपया थी। अब आगे मेरी स्लाइड में देखिए आप, यहाँ आपको बाकी कहानी समझ में आएगी। नाउ नेशनल पे उनकी जो कितनी है बारह हज़ार दो सौ पचहत्तर है। अब we calculate as per level eleven and index number twelve. इनका जो पे लेवल था वो इलेवन था, index twelve from table thirty six of the seven CPC. Table thirty six कहाँ है? ये रही टेबल थर्टी सिक्स। इस टेबल थर्टी सिक्स में इनकी जो पे फिक्स की गई एक एक दो हज़ार सोलह को, वो हुई छिहत्तर हज़ार दो सौ। आप यहाँ भी देख सकते हैं छिहत्तर हज़ार दो सौ पे फिक्स अंडर सेवन सीपीसी लिखा हुआ है। उसके बाद इनकी जो पूरी कैलकुलेशन यदि हम देखी जाए तो फिफ्थ सीपीसी में इनको मिलते थे बारह दो सौ पचहत्तर, पहले इनको तिरासी सौ चौबीस मिलते थे। फिफ्थ सीपीसी आया बारह दो सौ पचहत्तर हो गए। सिक्स आया twenty nine four four zero हो गया। सेवन्थ आया छिहत्तर दो सौ हो गया। ना normal rate of pension will be R S बाईस हज़ार आठ सौ साठ। Because of enhance period abolished, आप इनका जो एनहेंस पीरियड है वो तो खत्म हो गया क्योंकि हस्बैंड एक्सपायर हो गए, तो इनकी तीस परसेंट पेंशन रहेगी। It means thirty percent of छिहत्तर हज़ार दो सौ, क्योंकि लास्ट जो हमने कैलकुलेशन की है सेवन सीपीसी से की है तो वहां इनकी आई छिहत्तर हज़ार दो सौ, तो इनकी जो पेंशन बनेगी थर्टी परसेंट छिहत्तर हज़ार दो सौ की, वो कितनी बनेगी? बाईस हज़ार आठ सौ अस्सी। यहाँ आप देख सकते हैं बाईस हज़ार आठ सौ अस्सी, ठीक है। अब इस बाईस हज़ार आठ सौ अस्सी में आप सिर्फ लगा सकते हैं क्या, एग्जिस्टिंग रेट ऑफ डीए। मान के चलो अभी अट्ठाईस परसेंट डीए है तो आप अट्ठाईस परसेंट डीए और जोड़ दीजिए जो कि बनता है चौसठ जीरो एक, तो टोटल पेंशन इनकी बन जाएगी उनतीस दो सौ इकसठ। As of now she will get R S twenty nine two six one G point zero zero normal rate of family pension. तो ये हो गई family pension की बात। अब मैं आपको बताऊं दोस्तों कि बाकी की जो डिटेल्स हैं दोनों ही पीपीओ में, ऊपर जो डिटेल्स थी और अब नीचे जो डिटेल्स हैं, नीचे डिटेल्स होती हैं बैंक अकाउंट नंबर वगैरह, IFSC code, bank name, bank account number, जिसमें कि आपकी पेंशन जाती है। ऊपर की डिटेल मैं आपको बता चुका हूं कहां से आपका पीपीओ रिलीज हुआ है और पेंशनर की डिटेल्स वहां पे दी हुई होती है। तो इस तरह से आप अपने जो पे की कैलकुलेशन है, पेंशन की कैलकुलेशन कर सकते हैं। मैं इसको इसी फैक्टर को, इसी मेथड को जल्दी ही अदर रैंक्स में लेके आऊँगा हमारे जीसीओ साहब, हवलदार साहब के लिए, और वहाँ मैं इसको और भी इजी मेथड से बताने की कोशिश करूँगा ताकि आप लोग उसको अच्छी तरह समझ सकें। ये पेंशन कैलकुलेशन करने का एक वैलिड तरीका है, इसमें कोई तरह, किसी भी तरह का कोई फर्जीवाड़ा नहीं है, ये बिल्कुल रियल मेथड है। यदि आप इसको समझने में आपको कोई प्रॉब्लम हो रही है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं कोशिश करूँगा आपको समझाने की। और वीडियो में दी गई जानकारी यदि आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल बटन को ताकि आपको इस तरह के वीडियोस का अपडेट हमेशा मिलता रहे। तो ये दोस्तों family pension का टेबल है, लेवल 11, और इनकी एक एक उन्नीस सौ छियानवे से इकतीस बारह दो हज़ार पाँच तक जो पेंशन थी बारह दो सौ पचहत्तर, और बेसिक पे की बात करें तो उनतीस चार सौ चालीस जो इकतीस एक एक दो हज़ार छः से और इकतीस बारह दो हज़ार पंद्रह तक थी, और अब एक एक दो हज़ार सोलह से इनकी छिहत्तर हज़ार दो सौ बन गई। इनकी टोटल family pension बाईस हज़ार आठ सौ साठ बन गई। उस पर डीए यदि जोड़ दिया जाए तो दो उनतीस हज़ार दो सौ इकसठ बन गई। तो ये सारा फंडा यहाँ पे आपको मैंने समझा दिया है। फिर भी आपको कोई दिक्कत है तो आप कमेंट करिए, कोई दिक्कत नहीं है मुझे, मैं आपके कमेंटों को जवाब दूंगा। और इस जो टेबल है, ये इस टेबल का जो लिंक है वो मैं आपको मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल करवा दूंगा, वहां से आप इस टेबल को पूरी तरह से देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो धन्यवाद दोस्तों, thank you for watching the video.